देखो तंगना रावार को टिकट क्यों मिला अभी आप ये कह रहे थे तो इसका सीधा सीधा मखलब ये है कि ये पहले दिख से किसानों पर उल्जुलूल बियान दे रहे थे और गलत सलत बियान दे रहे थे जभी से हैडलाइन में आई और बीजेपी ने इसी लिए इसको टि टिकट दे गिया तो अब हर्याना का चुनाव है अब इनको दिक रहा है कि आपका सुपड़ा साफ हो जाएगा तो आज ये कह रहे हैं कि हमने इससे किनारा कर लिया है हमारा कोई मतलब नहीं ये बदाए कंगना रानावत लगातार किसान आंदोलन में बोलती रही आपने उ तो जब देश की बेकिया जो मैडल ला रही है दिल्ली में कुछले जा रही थी तब बोली वो जब हातरस में कांड हो रहा था रात को उसको मिट्टी का तेल क्रोशिन डालके जहला दिया गया कभी वो बोली जब पुलदीब सेंगर के ऊपर लगतार एफायार हो रही थी लेके आए हैं लेकिन अब क्या हुआ कि उसने गलत मोके पर इनकी प्लानिंग के हिसाब से वो ब्यान दे दिया ये किसान के पड़ती पहले दिन से उसके मन में गलत चीजे हैं उटा सिदा बोलती आई है लेकिन किसानों ने उसको कभी गंभीरता से नहीं दिया था लेकिन इस बार खुद पीजे पी उसको कंभीरता से ले रही है तो कि इनका सुपड़ा साप हुने वाला है उसके ब्यान की वे से आपको पता है हर्याना के अंदर कल तमाव जगे उसके पुपने लागिन दिया होगा क्योंकि आने वाले इलेक्शन में नुक्सान उठाना पड़े को कहा जाए तो क्यों नहीं थपड मारेगी उसना बहुत सही किया था हम आज भी उसका समर्थन करते हैं नहीं हिंसा को तो अभी बढ़ावा नहीं देना चाहिए थपड मारना किसी को सही नहीं है अब की बार यह घुशका दिखाए अरियाना में यह बोट मांग कर है अच्छा यह आप अभी की बता रहे हैं और यह लोग अगर जमीन पर आएंगे तो इनको जवाब देना पड़ेगा और किसान किसान गांधिवादी तरीके से पहले दिन से अंदोलन कर रहा है किसान ऐसे ही करेगा और इनके इस का जबाब वोट की चोट से देगा और आन तो पुरी B JP, टन, मन, धन, सडियंत्र सब कुछ करके कैसे भी हरियाना में यह चातिए कि हमारा ही सरकार दुबारा आ जाये ताकि पंजाब का किसान दिल्ली तक न पोहुँच पाए जिस दिन इनकी सरकार बीजेपी से चली गई पंजाब का किसान हर्याना का किसान दुपारा बोडर पे आ जाएगा और फिर इनको दुपारा से किसानों की बातों मांगनी पड़ेगी फिर हाद चोड़ कर माफी मांगनी पड़ेगी पहले की तरह तो इनकी पूरी प्लानिंग है को अनोफिशन करार कर दिया और वकाइदा उनके खिलाब जो है नोटस जारी कर दिया है यह कह रहे है कि अपकी बार जो है कंग्रा रानावत पर अक्शन लिया नुकुर्श शर्मा जी पर क्यों अक्शन लिया कभी भी किसी के भावनाओं को ठेस पहुंचती है तो बीजे की इसको पर संग्यान देती है इनके करनाटा बहुत परदान मंत्री बीजेपी के लिनियर नेता है वो खुद अफमान कर रहे उन पर क्या एक्शन ले लिया अरे तुद कह रहे यह तो आंदोलन जीवी हैं आंदोलन जीवी का मतलब समझते हो क्या होता है आंदोलन जीवी है आप लोग आंदोलन जीवी नहीं है क्योंकि आप देश विरोधी हो हम उस नसल के हैं उन्होंने आंदोलन करके भारत देश को आजाद कराया आज तुम्हारे सामने बीनु जी ऐसा क्यों होता है जो जितना जहरीला वयान देव से उतना बढ़ावा मिल जाता है मुझे बता जहरीला बयान देगा उसे उतना बढ़ावा मिलता है क्या? जहरी लब आप मुझे बताइए ना कि कहा बीजेपी ने तुरण सुनकर आक्शन लिया या उनको रबेमेंट किया आपका वियान गलत है और उनके जो पर्मानी की इस चीज को बोड़ने का यही बोला आप यहां लेक्टर मनुट शाफ जो है उचे लेक्टर की तर्मीन को से जुड़ा जवाब दीजिए यह कहना यह कहना लॉजिकल नहीं है कि वो दोशी तो हम कंदोशी तो हमें क्लीन चिट ना मैं आप से आपकी पार्टी का पुछ रही हूं आप अतना बताईए आपकी आवास चीक से नहीं आ रही है बीनु मेनन जी आपकी आवास वोड़ी इससे ठीक कराने की खोशिश करती हूं शायद कोई दिकत है बीनु मेनन जी आपकी आवास प्रॉपर तरीके से आ नहीं रही है आपकी आवास आवास आ रही है बोलिए बोले मैं कहरा हूं कि यहां बैचकर बलिक साब जो है सियल सब करमी को सबोर्ट कर रहे हैं तो यह कल त ठीक है लेकिन वो फिर भी नहीं सुद्री है और पिर इदर उधर की बाते करने लेगे मैं आपसे आपकी पार्टी के बारे में पूछती हूं आप फिर इदर उधर चले जाते हैं मैं सिर्फ इतना पूछना चाह रहे थी कंगना रनौत के बयान के बाद देशबर में किरकि हो रही हैं तो पूरी स rapid की उठानी पड़ती है अगर कोई एक सांसर बार बार इसी पर जुचने वाली बात है, सोचना चाहिए कि कैसे उनके जुबान पर लगानी है या पिर कैसे उलजलूल बयान देने से बचाना है ताकि पार्टी की इस्दबर करार है, यह सोचना चाहिए आपको क्योंकि कोई छोटी-मोटी नेता नहीं, बीजेपी की सांसद हैं. बीनु मैनन जी से मैं जब-जब सवाल पूछ रही हूँ, वो सिधा कॉंग्रस पर आजाते हैं, वो कॉंग्रस नेताओं के बयान पर आजाते हैं, वो राहूल गांधी के बयान पर आजाते हैं. क्योंकि मेरे बास टाइम कम है वरुन जी का रियाक्शन लेना है फिर मुझे वाइंड भी करना है बीनु जी आप बहुत बोलिये वरुन जी बोलेंगे इस प्रकार करते हैं लेकिन आप मुझे बता है जिब रहुल गांदी को बयान देते हैं तो इनके कारेकरता करते वो और उनके आप सदस्य दाध करते ते तो तुरंती आप क्यों नहीं करते हैं तो कौन सा इलिमेंट है तो कौन सा इलिमेंट है पालतु की बाते करने में बैठ करके आप याद जवाब दे नहीं पा रहे हो आप क्यों नहीं उसकी सदिस्से दारत करते हो इतने एथिक से मॉरल है आपने सदस्य दारत करते हो रूपूर शर्मा फरिंज अलिमेंट हो गई और यह आपके यह कुन सी अलिमेंट है आप जवाब दो क्यों दिया टिकेट ऐसे हाजमी को किस क्या काईट एरिया था तिकेट देने का रहाए कि रहां क्या एक आप बढ़ी जिम्मेटारी का काम होता है सांस कि अलिमेंट होती है आप सांसिये हैं बहुत फर्क पड़ता है इस्वाटि के नेता कैसी भाशा का इसतमाल करें, उनका IQ Level क्या है, उनका सामाजिक ज्ञान क्या है वो किस परिपेक्श में क्या बयान देते हैं अपने भाशणों में कि इस शब्दों का इस्तमाल करते हैं सब बातों का बहुत फर्क पड़ता है और सबसे जादा फर्क जो देखा जाता है वो देखा जाता है चुनाव के टाइम में BJP को बहुत जादा सोच समझ कर चलने की जरूरत है अगर कंगना रानौ इसी तरीके से बयान देती रहें तो फिर आगे मुश्किल बड़ी उठानी पड़े कि और अगर हम बीनू मेरेंजी से सवाल का जवाब ढूनने के तलाशनी की कोशिश करें तो हमें यह समझना चाहिए कि यह जो ब बीडर्स को हम आने नहीं देंगे क्योंकि नाराज की किसानों में बहुत जादा है आप सभी का मेरे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया बीजेपी को कोई बीजेपी ने साफ कर दिया है कि कंगना इस तरह के अनर्गल बयान देने से भविशे में बचें क्या आप सहमत है इस आक्शन से या फिर इस टिपणी से आप बताईएगा जिस तरीके के अभी के रियाक्शन्स हैं आगे कुछ और खबरे होंगी आप तक पहुंचाएंगे छोटा सबरे के आपर दोटेंगे